उपमंडल चौपाल की अंतरकत क्राम पंचाय थुंदल की भमडोल में शांत महायग्य का आयोचन किया जा रहा है खास एवं महत्वपुरन बात ये है कि वर्ष 1971 के बाद ये पहला मौका है जब शांत महायग्य का आयोचन होगा और मंदिर में कुरूर की स्थापना होगी यूं कहें कि ये संजोग 51 वर्षु के बाद आया है क्षेतर वासियों में इस्थार्मिक आयोचन को लेकर खासा उत्साहा है और लोग बीते एक महा से आयोचन की तयारियों में चुटे हुई है बता दे कि बीते दो मई को डुमेश्वर महराज कुसनान केले जिला कांगला के नगर कोट ले जाया गया उसके बाद चार मई को वहां से वापसी हुई पांच मई को मंदर में जागरन होगा जिसे स्थान्य भाषा में ददौन कहा जाता है जिसके बाद शे मई को क्षेतर के देवताओं की उपस्तिती में मंदर की चट पर कुरूर की स्थापना होगी जिसकी गवाक शेत्र की सैक्डो जनता बनेगी मंदिर कमेटी ने लोगों से आहवान किया है कि इस धार्मिक आयोजन्मी अधिक से अधिक संख्या में भाग लेकर महायग्य में भाग ले बर्गुल महराज की बोलो बरिजयश्य महता की उपमंडल चौपाल की अंतरकत क्राम पंच्राय थुंदल की भमडोल में शांत महायग्य का आयुचन किया जा रहा है खास एवं महत्वपुरन बात ये है कि वर्ष 1971 के बाद ये पहला मौका है जब शांत महायग्य का आयुचन होगा और मंदिर में कुरूर की स्थापना होगी यू कहे कि ये संजोग 51 वर्षु के बाद आया है क्षेतर वासियों में इस धार्मिक आयुचन को लेकर खासा उत्साहा है और लोग बीते एक महा से आयुचन की तैयारियों में चुटे हुई है बता दे कि बीते दो मई को डुमेश्वर महाराज को स्नान केले जिला कांगला के नगर कोट ले जाया क्या उसके बाद 4 मई को वहां से वापसी हुई 5 मई को मंदिर में जागरन होगा जिसे स्थान्य भाषा में ददौन कहा जाता है जिसके बाद 6 मई को क्षेतर के देवताओं की उपस्तिती में मंदिर की चट पर कुरूर की स्थापना होगी जिसकी गवा क्षेतर की सैकडो जनता बनेगी मंदिर कमेटी ने लोगों से आहवान किया है कि इस धार्मिक आयुजन में अधिक से अधिक संख्या में भाग लेकर महायग्य में भाग ले बोलो डुमे शर्माराज की थोड़ माता की मंगले शर्माराज की वर्गुल माराज की बोलो बुजे शर्माराज की थोड़ बुजे शर्माराज की थोड़ बुजे शर्माराज की लाइफ टाइम्स टीवी के लेई चपा से सुरेंद्र ममटा की रेप़